चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 17, इसमें क्या दिया है कि rewrite the following statements without using the connective if then, यानी कि हमें ये वाले कनेक्टिव का यूज किए बिना ये स्टेटमेंट्स को लिखना है, ठीक है। मतलब अगर आपका स्टेटमेंट इस तरीके से रहेगा, सुनो ध्यान से, पी इम्प्लाइज क्यू, तो आपको क्या करना है, ये जो इम्प्लीकेशन वाला सिंबल है ना बच्चों, इसे आपको हटाना पड़ेगा। तो जब आप इसको हटाएंगे तो बताइए ये कैसे चेंज होगा, आप जानते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है। पी इम्प्लाइज क्यू को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, कैसे, निगेशन ऑफ पी और क्यू करके हम लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब दोनों का मीनिंग सेम होता है, समझे ना। तो चलो देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 1, मतलब फर्स्ट सब क्वेश्चन। ये रहा आपका स्टेटमेंट, क्या है, if a quadrilateral is rhombus then it is not a square. तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसे ना इस तरीके से लिखना पड़ेगा, यानी सिंबॉलिकली इसको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो कैसे करेंगे, पहले तो आपको पी और क्यू लिखना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे हम लिखते हैं let statement P and Q. तो स्टेटमेंट पी हमारा क्या होगा बच्चों, a quadrilateral is a rhombus, है ना। चलिए फटाफट से करते हैं, a quadrilateral is a rhombus is rhombus, ठीक है। फिर दूसरा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा बच्चों, it is not a square. तो इट इज मतलब क्वाड्रिलेटरल की बात की जा रही है ना, तो क्या लिखेंगे, a quadrilateral is not a square, quadrilateral is not a square, ठीक है। अब देखो बच्चों ये जो स्टेटमेंट है इसको हम लोग सिंबॉलिकली लिखते हैं, तो क्या लिखेंगे, therefore the given statement is, जो हमारा गिवन स्टेटमेंट है बच्चों वो क्या हो जाएगा, तो एक बार इसको पढ़ो, क्या लिखा है, if a quadrilateral is a rhombus. सबसे पहले स्टेटमेंट पी आया है ना, तो हम क्या लिखेंगे बच्चों, पी, और इफ देन का यूज किया गया मतलब ये इम्प्लीकेशन तो आना ही है, है ना। फिर उसके बाद स्टेटमेंट क्यू क्या है, a quadrilateral is not a square, तो यहाँ पे हम लिख देंगे क्यू, समझा। अब उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था, हमें इसका यूज नहीं करना है, तो इसे आप हटाइए। तो जब इसे हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, निगेशन में ये चेंज हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखते हैं कि सिंस वी नो दैट, हम क्या जानते हैं कि P implies Q किसके इक्विवेलेंट होता है, निगेशन ऑफ P और Q के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट को, ये जो स्टेटमेंट है ना बच्चों, इसको हम लोग और किस तरीके से लिख सकते हैं, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे therefore the given statement can be written as, given statement can be written as, कैसे लिख सकते हैं, देखो सबसे पहले, अ, स्टेटमेंट पी का निगेशन आएगा, इसका निगेशन क्या हो जाएगा, a quadrilateral is not a rhombus, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं a quadrilateral is not a rhombus. फिर क्या है, और, तो यहाँ पे लिखेंगे और। उसके बाद क्या आता है बच्चों, क्यू आएगा। तो स्टेटमेंट क्यू क्या है, a quadrilateral is not a square. तो अ क्वाड्रिलेटरल मतलब हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं ना, और it is not, it is not a square, ठीक है, it is not a square, समझा कि नहीं? यस। तो पहला वाला सब क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो जैसे हमने फर्स्ट वाले को किया वैसे ही हमें सेकंड वन भी करना है, ठीक है। इसमें आपको सबसे पहले क्या करना होगा बच्चों, आइडेंटिफाई करना होगा कि स्टेटमेंट पी क्या है और क्यू क्या है, ठीक है। तो देखो ये जो पहला वाला स्टेटमेंट है ये आपका पी हो जाएगा, ये आपका क्यू हो जाएगा, ठीक है। चलो इसका सॉल्यूशन करते हैं। लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा, ten minus three which is equal to seven, ठीक है। फिर क्या आएगा बच्चों, स्टेटमेंट क्यू क्या लिखेंगे, ten into three which is not equal to thirty, ठीक है ना। अब उसके बाद जो गिवन स्टेटमेंट है इसको सिंबॉलिकली लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे therefore the given statement is, क्या हो जाएगा बच्चों, इफ देन का यूज किया गया, पहले पी आया तो पी इम्प्लाइज क्यू। अब हम एक बात जानते हैं कि P implies Q is equivalent to negation of P और क्यू। अब उसके बाद given statement can be written as, ऐसे लिखिएगा, therefore the given statement, given statement can be written as, कैसे लिख सकते हैं हम इसको, तो देखो पहले स्टेटमेंट पी का निगेशन आएगा, तो इसका निगेशन क्या हो जाएगा बच्चों, ये होगा ना ten minus three which is not equal to seven, ठीक है। फिर और क्या आएगा, स्टेटमेंट क्यू, तो क्या है ten into three which is not equal to thirty, समझा। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो बच्चों, पहले आपको, अ, यहाँ पे सॉल्यूशन लिखना है, उसके बाद क्या लिखोगे, let statement P. Statement P क्या हो जाएगा बच्चों, देखो क्या लिखा है, if it rains, uh, it rains then the principal declares a holiday. तो ये जो इट रेन्स आपको दिखाई दे रहा है बच्चों, ये आपका हो जाएगा स्टेटमेंट पी। तो क्या लिखेंगे, इट रेन्स, ओके। फिर स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा, the principal declares a holiday, the principal अब यहाँ पे लिखेंगे therefore the given statement is, क्या हो जाएगा बच्चों given statement, P implies Q, ऐसे ही होगा ना। देखो if it rains, it rains का मतलब स्टेटमेंट पी और इफ देन का यूज किया गया यानी इम्प्लीकेशन तो आना ही है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, देखो since we know that P implies Q which is equivalent to negation of P और Q, ठीक है। अब उसके बाद लिखेंगे therefore the given statement can be written as, कैसे लिख सकते हैं, तो स्टेटमेंट P का निगेशन, तो बताइए इसका निगेशन क्या हो जाएगा, इट रेन्स है ना, तो इट डज नॉट रेन, ठीक है, ऐसे लिखेंगे हम लोग, it does not rain, the principal declares a holiday, ठीक है ना। तो देख लीजिए यहाँ पर आपका ये वाला जो क्वेश्चन था बच्चों, क्वेश्चन नंबर 17, ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। ओके, क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा बच्चों, इसमें हमें क्या करना है, तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं ना, इनका हमको डुअल बताना है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है बच्चों, आप जानते ही हैं, अगर एंड रहता है तो और में चेंज कर देने का और और को एंड में चेंज कर देने का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके क्वेश्चंस को। तो देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, निगेशन ऑफ पी, ये क्या है, एंड है ना, तो इसे हम लोग बदल देंगे किसमें, और में, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा और क्यू। फिर ये देखो क्या है बच्चों, और है ना, तो इसे चेंज कर देंगे हम लोग एंड में। फिर क्या होगा, पी और ये एंड को और में चेंज कर दो, निगेशन ऑफ क्यू आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद ये जो और है ना, इसे हम चेंज कर देंगे एंड में, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होगा, निगेशन ऑफ पी, ये देखो क्या है, एंड है ना, एक मिनट एक मिनट, ये और था तो हमने एंड में चेंज किया, ठीक है। ये क्या था, ऐसे था, तो अब इसको आप लोग पलट दीजिए, ऐसे कर दीजिए, हाँ बस ये हो गया बच्चों आपका फाइनल आंसर। देख लो अच्छे से, सही किया ना हमने, हाँ बस आपको पलटते जाना है। चलो अभी ये वाला देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है, पी एंड क्यू, तो क्या आएगा, पी और क्यू, उसके बाद एंड आर, तो यहाँ पे आएगा और आर, ठीक है। फिर which is equivalent to P and का और हो जाएगा, फिर क्यू एंड का हो जाएगा बच्चों और यहाँ पे आर, ठीक है। चलो अगला वाला देख लेते हैं, सही किया ना, यस बिल्कुल सही। अब यहाँ पे देखो P ये और का एंड हो जाएगा, फिर क्यू एंड का और, और यहाँ पे हमने ब्रैकेट को क्लोज कर दिया, ठीक है। फिर उसके बाद होगा क्या, यहाँ पे देखो पी और क्यू है ना, तो हम लिखेंगे पी एंड क्यू, फिर ये क्या है एंड है तो और में चेंज कर दो, फिर यहाँ पे आएगा क्यू और आर है ना, तो हम क्या लिखेंगे क्यू एंड आर, ठीक है। चलो अभी नेक्स्ट वाला देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पे क्या है देखो ध्यान से, निगेशन ऑफ पी और क्यू, तो हम क्या लिखेंगे negation of P and Q which is equivalent to negation of P. ये देखो बच्चों क्या है एंड है, तो इसे हम लोग चेंज कर देंगे और में, तो यहाँ पे आएगा और निगेशन ऑफ क्यू, ठीक है। तो बस बच्चों ये हो गया आपका फाइनल आंसर, देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 18 हमने कंप्लीट कर लिया। बच्चों अभी हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 19, ठीक है। तो 19 क्वेश्चन में क्या दिया है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, और फिर उसके नीचे जरा टेक्स्ट बुक खोल लीजिए एक बार, उसके नीचे देखिएगा चार स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, ठीक है। और फिर लास्ट लाइन देखो क्या दिया है कि identify the pairs of statements having the same meaning, यानी कि आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन से पेयर्स ऑफ स्टेटमेंट्स हैं जिनका मतलब क्या है, सेम है, ठीक है। और फिर आपको जस्टिफाई भी करना है कैसे सेम है, क्यों आपने बोल दिया कि सेम है, ठीक है। तो कैसे होगा चलो आपको बताती हूँ। तो देखो बच्चों इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं यहाँ पे कर रही हूँ, यहाँ पे हम लिख देते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये जो आपके स्टेटमेंट्स दिए गए ना, इनमें दो स्टेटमेंट है बच्चों, एक तो आपका पी है, दूसरा क्यू है, ठीक है। तो पहले हम लोग पी और क्यू लिख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे लेट पी, स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा बच्चों, तो देखो जो आपका पहला स्टेटमेंट है उसमें क्या दिया है कि if D is dog then D is very good, ठीक है। तो ये जो डी इज डॉग है ना, इसको हम लोग पी मान लेते हैं, स्टेटमेंट पी। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, डी इज डॉग, ठीक है बच्चों। और जो आपका स्टेटमेंट क्यू है ना, वो क्या हो जाएगा, दूसरा वाला स्टेटमेंट देखो क्या है कि डी इज वेरी गुड, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं डी इज वेरी गुड, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ये जो सारे स्टेटमेंट्स दिए गए ना, इन सभी को सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो चलो देखते हैं। अ, सबसे जो आपका पहला वाला स्टेटमेंट है, फर्स्ट वन, देखो क्या दिया है, if D is dog then D is very good. तो डी इज डॉग यानी कि स्टेटमेंट पी और डी इज वेरी गुड यानी कि स्टेटमेंट क्यू, ठीक है। और देखो दोनों को ज्वाइन किया गया है किसकी मदद से, इफ और देन की मदद से, यानी कि यहाँ पे इस तरीके का सिंबल आ जाएगा पी इंप्लाइज क्यू, ठीक है। तो ये है आपका स्टेटमेंट नंबर वन, ठीक है। चलो अभी देखते हैं स्टेटमेंट नंबर टू, इसमें क्या दिया है बच्चों, एक बार पढ़िए। If D is very good then D is dog. तो देखो बच्चों यहाँ पे पहले मतलब स्टार्टिंग में कौन सा वाला स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है डी इज वेरी गुड, यानी कि स्टेटमेंट क्यू है ना, तो यहाँ पे स्टेटमेंट क्यू पहले आएगा, ठीक है। फिर आगे क्या है कि डी इज डॉग, यानी कि बाद में क्या आएगा बच्चों, स्टेटमेंट पी आएगा, और दोनों के बीच में ये इम्प्लीकेशन का सिंबल आएगा, क्योंकि इन दोनों को ज्वाइन किया गया है इफ़ और देन की मदद से, ठीक है। तो ये आपका दूसरा स्टेटमेंट हो गया। अब देखो बच्चों आपका तीसरा स्टेटमेंट क्या होगा, तो क्या दिया है देखिएगा, if D is not very good then D is not a dog. तो देखो बच्चों D is not very good मतलब क्या, ये जो आपका स्टेटमेंट क्यू है ना, इसका निगेशन यहाँ पे दिया गया है, है ना। देखो क्यू स्टेटमेंट क्या है कि डी इज वेरी गुड, यहाँ पे क्या लिखा है D is not very good, है ना। मतलब यहाँ पे क्या है, स्टेटमेंट ऑफ क्यू का निगेशन, समझेंगे नहीं कैसे किया मैंने। फिर उसके बाद क्या आएगा, इम्प्लीकेशन, और आगे देखो क्या है कि then D is, D is not a dog, ठीक है। तो डी इज डॉग आपका स्टेटमेंट पी है, इसमें नॉट का यूज किया गया, यानी कि इसका निगेशन है, किसका निगेशन, पी का। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, निगेशन ऑफ पी, ठीक है। Negation of Q implies negation of P, समझा। उसके बाद जो आपका फोर्थ वाला स्टेटमेंट है ना, फोर्थ वाला, देखो इसमें क्या दिया है कि if D is not a dog then D is not very good, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या है बच्चों, स्टेटमेंट पी का निगेशन है और फिर उसके बाद स्टेटमेंट क्यू का निगेशन है, ठीक है, दोनों का निगेशन है। चलो लिख देते हैं, negation of statement P implies negation of statement Q, ठीक है ना। तो ये मैंने लिख दिया। अब हमें आइडेंटिफाई करना था कि कौन से स्टेटमेंट्स क्या है, सेम है, मतलब, अ, किनका मीनिंग सेम है, ठीक है। तो ये आपको कैसे पता चलेगा, हम क्या करने वाले हैं पता है आपको, हर एक का जो है ना, मतलब ट्रुथ टेबल की मदद से ट्रुथ वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो कैसे होगा देखो, आपको इस तरीके से ये ट्रुथ टेबल बनाना पड़ेगा, पहली बात तो ये है, ठीक। कितने स्टेटमेंट है, दो, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं पी एंड क्यू, ठीक है। और जब भी दो स्टेटमेंट होते हैं तो दो का स्क्वायर चार है ना, और चार का आधा दो, मतलब दो बार टी लिखना और दो बार एफ लिखना बच्चों, ओके। फिर दो का आधा कर दो एक, तो एक बार इधर टी लिखिएगा, एक बार एफ लिखिएगा, टी फिर एफ, ठीक है ना। उसके बाद देखो बच्चों यहाँ पे निगेशन भी है दोनों का, है ना, स्टेटमेंट पी और क्यू का, तो यहाँ पे स्टेटमेंट पी का निगेशन ले लेते हैं, यहाँ पे स्टेटमेंट क्यू का निगेशन ले लेते हैं, ठीक है। तो देखिए टी का निगेशन एफ हो जाएगा, फिर ये टी का निगेशन एफ होगा, यहाँ पे देखो एफ का टी, एफ का टी, यहाँ पे भी वैसे ही होगा, देखो टी का एफ, एफ का टी लिख देना, टी का एफ लिखेंगे, एफ का टी लिखेंगे, ठीक है। इतना काम तो हमने कर लिया। उसके बाद देखो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, तो पी इम्प्लाइज क्यू, ये आपका स्टेटमेंट नंबर वन है। कहीं पे लिख दूँ क्या ब्रैकेट के अंदर, अ, एक मिनट, इधर मैं छोटू सा लिख देती हूँ, हाँ ये है statement number one, P implies Q. इसमें क्या होता है बच्चों, अगर टी के बाद एफ आया तो फिर एफ लिखने का, नहीं तो हर बार आपको टी लिखना होता है। तो चलो देखते हैं, देखो टी टी तो क्या लिखोगे, टी लिखोगे, टी एफ, देखो टी के बाद एफ है ना, तो क्या आएगा बच्चों, एफ आएगा। फिर एफ टी तो टी आएगा, एफ एफ तो भी टी आएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट वन क्या है, क्यू इम्प्लाइज पी, ये आपका स्टेटमेंट नंबर टू है, ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, ऐसे देखना है। अभी इसमें हम कैसे देख रहे थे, ऐसे, इसमें आपको ऐसे देखना है, पीछे से, मतलब पीछे से आगे की तरफ, ठीक है। चलो देखते हैं, टी टी तो टी लिखना, एफ टी एफ टी तो भी टी लिखेंगे, है ना, टी के बाद एफ आया तभी जाके एफ लिखने का। फिर देखो टी एफ टी के बाद एफ, टी के बाद एफ मतलब एफ, एक मिनट, टी के बाद एफ आया तो क्या लिखने का, टी के बाद एफ आया तो एफ लिखने का, जैसे मैंने इधर लिखा था, हाँ सही है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो एफ एफ तो यहाँ पे टी आएगा, समझे ना। उसके बाद नेक्स्ट वन क्या है बच्चों, negation of Q, negation of Q, uh, implies negation of P, ये है statement number three, negation of Q implies negation of P, ठीक है। तो अब इसको कैसे किया जाए, तो देखिए बच्चों अब हमें कौन-कौन से स्टेटमेंट्स देखने हैं, तो ये दोनों है ना, दोनों के दोनों निगेशन वाले हैं। पहले आप किस कॉलम को देखोगे, तो इसको और बाद में इसको, ठीक है। तो एफ एफ क्या होगा बच्चों, टी, है ना, एफ इम्प्लाइज एफ टी आएगा, टी इम्प्लाइज एफ। देखो बच्चों टी के बाद क्या आ रहा है, एफ आ रहा है ना, तो जब भी टी के बाद एफ आया तो क्या लिखने का, एफ लिखने का। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, एफ लिखेंगे। फिर एफ टी तो भी यहाँ पे टी ही आएगा और टी टी तो टी आना ही है, ठीक है। चलिए ये भी हमने कर दिया। स्टेटमेंट नंबर फोर क्या है, इसको जरा हम लोग लिख लेते हैं। तो यहाँ पे डालते हैं स्टेटमेंट नंबर फोर, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें देखो बच्चों क्या दिया है, negation of P implies negation of Q, ठीक है। तो अभी आप कौन-कौन से स्टेटमेंट्स देखोगे, ये दोनों स्टेटमेंट देखना है, ठीक है। पहले आप किसको देखोगे बच्चों, स्टेटमेंट पी को, और उसके बाद किसको देखोगे, स्टेटमेंट क्यू को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा एफ एफ क्या हो जाएगा, टी होगा। फिर एफ टी, एफ टी रहता है तो भी टी लिखने का, टी के बाद एफ, देखो बच्चों यहाँ पे क्या हो रहा है, टी के बाद एफ आया, मतलब क्या लिखोगे, एफ लिखोगे। और यहाँ पर देखो टी के बाद टी, यानी कि क्या आएगा बच्चों, टी आएगा, ठीक है। तो चलो इतना काम तो हमने कर लिया। अब उसके बाद हमें देखना है कि कौन-कौन से जो आपके स्टेटमेंट्स है ना वो सेम है, यानी किन के ट्रुथ वैल्यू सेम है। तो चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे बच्चों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो स्टेटमेंट नंबर वन देखिएगा और स्टेटमेंट नंबर थ्री देखिएगा, दोनों के दोनों आपको सेम टू सेम ही दिखाई देंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, टी, इधर भी टी है, इधर देखो एफ, इधर भी एफ है, इधर टी, इधर टी और इधर भी टी, इधर भी टी, है ना। मतलब दोनों के दोनों क्या है बच्चों, सेम है, ठीक है। तो हम क्या लिख सकते हैं, आ, मतलब ये दोनों सेम है, ठीक है। देखो पहला और तीसरा ये दोनों सेम है, इसके अलावा ये दोनों सेम टू सेम है। कैसे, देखो इधर टी है, इधर भी टी है, इधर टी, इधर भी T, F F T T, यानी कि ये दोनों स्टेटमेंट्स आपस में क्या है बच्चों, सेम है। हमें यही तो बताना था ना। तो देखो अभी इसका आंसर कैसे लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि, अ, फ्रॉम द टेबल, टेबल से हमें क्या पता चला, statement first and third are identical, ठीक है। ऐसे लिखिएगा कि statement, statements first and third are identical, Identical and statements कौन सा था, सेकेंड एंड फोर्थ, ठीक है, second and fourth are identical, है ना। टेबल से हमें ये बात पता चली, तो अभी हम बोल सकते हैं कि therefore, uh, statements 1 and third have same meaning and second and fourth have same meaning, ठीक है। तो कैसे लिखोगे, therefore, uh, statements first and third and second and fourth have the same meaning, ठीक है बच्चों। तो देख लीजिए इस प्रकार से आपको आंसर लिखना है, समझे ना कैसे किया हमने। तो बस यहाँ पे आपका ये जो क्वेश्चन नंबर 19 है ये कंप्लीट हुआ।